हाय दोस्तों, Class 11th दोस्तों प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन कर रहे हैं। दोस्तों Class 11th Maths Chapter 11 का दोस्तों आठवां क्वेश्चन है। प्रश्न बैंक अभी तक आपने नहीं डाउनलोड की है तो डाउनलोड कर लीजिए, चैनल पर हमने डाल दिया दोस्तों, तो जाकर देख सकते हो आप वीडियो। और दोस्तों प्रश्न बैंक का आठवां प्रश्न है और वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है 2022 की वार्षिक परीक्षा के लिए। तो यहाँ पर परवलय क्वेश्चन है, परवलय वाई स्क्वायर बराबर माइनस आठ एक्स की नाभि के निर्देशांक, परवलय का अक्ष, नियता का समीकरण और नाभिलंब जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर ये सब ज्ञात करना है हमको। तो क्वेश्चन आपने समझ लिया है। हमारे पास समीकरण है, परवलय का समीकरण, परवलय का समीकरण है दोस्तों हमारे पास क्या है, वाई स्क्वायर बराबर माइनस आठ एक्स, ये हमें दिया है दोस्तों। दोस्तों हमें वाई स्क्वायर बराबर माइनस आठ एक्स की तुलना करेंगे। दोस्तों ऐसा ही क्वेश्चन हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, तो आपने पहले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हो। दोस्तों हम Maths का पूरा सॉल्यूशन बता रहे हैं दोस्तों, चैनल पर सारे प्रश्न बैंक के सारे क्वेश्चन करके बता रहे हैं, तो जाकर देख सकते हो और समझ सकते हो दोस्तों। यहाँ पर वाई स्क्वायर बराबर माइनस आठ एक्स की तुलना। और दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना, तो आगे भी ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे आपको। वीडियो आखिरी तक देखना तो आपको ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। हमने वाई स्क्वायर बराबर माइनस आठ एक्स की तुलना करनी है वाई स्क्वायर बराबर माइनस चार ए एक्स से। तो दोस्तों इससे तुलना करेंगे हम तो चार ए माइनस चार ए बराबर आ जाएगा दोस्तों हमारा माइनस आठ। तो दोस्तों इससे काटेंगे इसको, माइनस से माइनस कैंसिल और चार से आठ कटेगा तो दो बार। तो दोस्तों हमारा ए बराबर दो आ जाएगा। दोस्तों हमें ए निकालना था, यहाँ पर ए निकल चुका है। अब हम इनके मान निकालेंगे तो नाभि के दोस्तों हम सबसे पहले निकालेंगे नियता का समीकरण। तो दोस्तों नियता का समीकरण क्या होता है, समीकरण नियता का समीकरण होता है दोस्तों x बराबर ए। तो दोस्तों हमारा x बराबर ए क्या निकल के आया, दो। तो दोस्तों ए, ए बराबर दो आ जाएगा, तो हमारा x बराबर दो आ गया, नियता का समीकरण है दोस्तों ये। अब इसके बाद हम नाभि के निर्देशांक निकालेंगे। नाभि के निर्देशांक दोस्तों, नाभि के निर्देशांक दोस्तों इसका ये होता है माइनस ए कोमा जीरो, ये नाभि का निर्देशांक बन जाएगा हमारा। तो मा-, माइनस और ए क्या है हमारा दो, तो दो और जीरो ऐसा ही। इसके बाद दोस्तों हम निकालेंगे परवलय का अक्ष।
परवलय का अक्ष दोस्तों, हर बार दोस्तों हमें परवलय का अक्ष ऐसे निकालना दोस्तों, हमारे पास समीकरण क्या दिया है, वाई स्क्वायर बराबर माइनस आठ एक्स, तो हमें वाई बराबर यहाँ पर जीरो लिख देना है। तो दोस्तों यह हमारा परवलय का समीकरण कहलाता है। दोस्तों आप दूसरा समीकरण देखेंगे, यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर बराबर माइनस आठ वाई रहता तो हम यहाँ पर एक्स बराबर जीरो लिख देते, तो वो परवलय का समीकरण, परवलय का अक्ष रहता हमारा। इसके बाद दोस्तों नाभिलंब जीवा की लंबाई, नाभिलंब जीवा की लंबाई दोस्तों हमेशा चार ए रहती है। तो दोस्तों चार हमेशा आपकी नाभिलंब जीवा की लंबाई चार ए रहेगी, क्वेश्चन कैसा भी रहे आपका। नाभिलंब जीवा की लंबाई क्या है, चार ए। तो दोस्तों हमें ए पता है, ए है हमारा दो, ये दो, तो हम चार में दो का इंटू करेंगे तो आठ आ जाएगा। दोस्तों आपके नाभिलंब जीवा की लंबाई क्वेश्चन में यहाँ पहले से ही दी, दी है आठ, तो आठ एक से दिए थे दोस्तों, तो यहाँ पर आठ निकल के आ गई हमारी नाभिलंब जीवा की लंबाई। दोस्तों ये क्वेश्चन सॉल्यूशन हो चुका है। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करना। Wish you all the best exam के लिए। Thank you.